Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Good Vibes के रोज़े फेस क्रीम को, जो कि Good Vibes के बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट में शामिल है। मैं इस क्रीम को कई सालों से प्रयोग कर रही हूँ, लेकिन केवल विंटर सीजन में, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं इसे 20 दिनों से लगातार प्रयोग कर रही थी। तो आज के इस वीडियो में बात होने वाली है रोज़े फेस क्रीम के बारे में। हम देखेंगे इसका टेक्सचर कैसा है, इसका रिजल्ट कैसा आता है, इसमें क्या क्या क्लेम किए गए हैं और किस स्किन टाइप के लोगों पर ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है। तो करते हैं इस क्रीम का ऑनेस्ट रिव्यू, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस क्रीम की पैकेजिंग के बारे में। तो पैकेजिंग जैसे कि सारे Good Vibes के जो क्रीम होते हैं वह सीधे ही मिल जाते हैं, इनमें कार्डबोर्ड की पैकेजिंग नहीं होती है। तो ये हमें कुछ इस तरह से मिलता है और यह मैंने 20 दिन तक लगातार प्रयोग किया है, इसलिए यह इतना बचा हुआ है। तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। यह है Good Vibes का rosehip cream, no parabens है, नो मिनरल ऑयल है। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट की बात की जाए तो ये तीन दो हज़ार तेईस में बना है, दो दो हज़ार पच्चीस तक चलेगा। लगभग लगभग तीन साल सेल्फ लाइफ है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसके प्राइस लिखे हुए हैं दो सौ सत्तर रुपये, लेकिन Good Vibes में ऑफर चलते रहते हैं और ये एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रुपये का आपको आराम से मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं कि इसमें how to use क्या लिखा हुआ है। Scoop out natural goodness with your gently fingers, steadily and smoothly massage it on your cleansed face and go shine bright. यानी कि जैसे नॉर्मल क्रीम लगाते हैं, फिंगर की हेल्प से इसको लगाना है और बस इसको जेंटली मसाज करनी है और ज़्यादा कुछ इसमें लगाने का तरीका नहीं लिखा हुआ है। तो इसको ओपन करने पर यह पिंक कलर का हमें क्रीम मिल जाता है और यह बिल्कुल रोज़ जैसा है। यदि इसके फ्रेगरेंस की बात की जाए तो ये रोज़ का फ्रेगरेंस है और यदि आपको रोज़ की गंध होती है उससे आपको प्रॉब्लम है तो आप इस क्रीम को बिल्कुल भी मत खरीदिए, क्योंकि इस क्रीम का जो फ्रेगरेंस है वह बिल्कुल रोज़ की तरह है और थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है। तो यदि इसके कलर की बात की जाए तो ये मिलता हमें इस तरह के पिंक कलर में। तो यदि हम इसके टेक्सचर की बात करें तो टेक्सचर यदि इसकी बात करें बहुत ही स्मूथली जो है ब्लेंड होता है, बहुत ही अच्छे से स्किन पर एब्जॉर्ब होता है। लेकिन इसको लगाने के बाद यह स्किन पर थोड़ा सा हैवी होता है। यह जो क्रीम है आप देख सकते हैं, यह थोड़ा सा क्रीम जो है वह स्किन पर हैवी हो सकता है, क्योंकि यह जो क्रीम है यह मीडियम टू हैवी क्रीम है, यह लाइट वेट क्रीम बिल्कुल भी नहीं है। करते हैं कि इस क्रीम को लगाने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करना है किसी भी फेस वॉश की हेल्प से। उसके बाद अपने फिंगर पर या सीधे ही आपकी स्किन पर आपको इस क्रीम को ले लेना है और अपने फिंगर की हेल्प से अच्छे से थोड़ी सी मसाज करनी है, बहुत ही जेंटली मसाज करनी है, बहुत ही हार्ड मसाज नहीं करनी है। और इस क्रीम को अपने पूरे चेहरे पर अच्छे से मिला लेना है और थोड़ा सा टाइम देना है एब्जॉर्ब होने के लिए। उसके बाद आप चाहें तो और भी मेकअप भी कर सकते हैं, पाउडर भी लगा सकते हैं, लेकिन इस क्रीम को लगने के बाद थोड़ा सा समय देना होता है, क्योंकि यह लाइट वेट क्रीम नहीं है, थोड़ा सा हैवी क्रीम है, तो यह स्किन पर जाने में थोड़ा सा समय लेता है। बस इस क्रीम को लगाने का यही तरीका है। बात करते हैं कि इस क्रीम में क्या क्या क्लेम किए गए हैं और वह कहाँ तक सही है, क्योंकि मैं इस क्रीम को अभी तो लगभग बीस दिनों से लगा रही हूँ, लेकिन पहले मैं कई सालों से इस क्रीम को विंटर में यूज़ करती आ रही हूँ, क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है और ड्राई स्किन पर बहुत ही अच्छा वर्क करता है।
इसलिए पहले भी इस क्रीम को बहुत ज़्यादा यूज़ कर चुकी हूँ। तो देखते हैं इसके क्लेम क्या क्या किए गए हैं। Enriched with the power of serum the rose face cream is here to hydrate your skin. तो सबसे पहले इसमें क्लेम किया गया है कि यह आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है। यह क्लेम बिल्कुल सही है। इस क्रीम को लगाने के बाद आपकी स्किन बिल्कुल भी ड्राई नहीं होती। यदि आपकी ड्राई स्किन है तब भी आपको बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं लगेगी इस क्रीम को लगाने के बाद। तो यह जो पहला क्लेम है कि यह आपकी स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है, ये बिल्कुल सही है। दूसरा है इम्प्रूव स्किन टोन। तो यह आपकी स्किन को इम्प्रूव करता है, स्किन टोन को। तो मैं इसे पहले भी लगा चुकी हूँ और मुझे नहीं लगता, पर्सनली मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता कि यह आपकी स्किन टोन को इम्प्रूव करता है। आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है, ग्लोइंग बनाता है, लेकिन आपकी जो स्किन टोन है उसको इम्प्रूव नहीं करता है। तीसरा क्लेम किया गया है and make it look more radiant, go on the brightest spark. तो यदि इसकी बात करें कि यह आपकी स्किन को रेडिएंट बनाता है, तो ये इस क्रीम को जब आप लगातार यूज़ करते हैं तो यह आपकी स्किन को बहुत ही अच्छा ग्लो देता है, एक बहुत ही हेल्दी ग्लो देता है और आपकी स्किन अपने आप ही रेडिएंट हो जाती है। तो यह क्लेम बिल्कुल सही है। तो बात करें यदि इस क्रीम के बारे में, रेगुलर यूज़ करने के लिए बहुत ही अच्छी क्रीम है, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाती है। आपको एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रुपये में यह क्रीम पचास ग्राम आराम से मिल जाएगी। आपके स्किन को हेल्दी ग्लो देती है, बहुत अच्छे से हाइड्रेट करती है, बहुत ही अच्छी क्रीम है। लेकिन मुझे इस क्रीम में एक ही ड्रॉबैक लगता है, वह ये है कि यह हमारी स्किन पर थोड़ी सी हैवी हो जाती है। इस क्रीम को लगाने के बाद पसीना आता है और उससे हमारी जो स्किन है बहुत ही चिपचिपी हो जाती है। इसलिए समर सीजन में खासकर दिन में इस क्रीम का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं किया जा सकता, लेकिन विंटर सीजन में यह क्रीम बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो जाती है। इस क्रीम के बहुत सारे वेरिएंट है, चाहे वह कोकोनट हो, सेफ्रॉन हो, विटामिन सी क्रीम हो, बहुत ज़्यादा है। लेकिन उन सब में यदि हम देखें कि विंटर में सबसे अच्छा वर्क कौन सी क्रीम करती है, तो यह Rosehip cream करती है, क्योंकि Rosehip cream आपकी ड्राइनेस को बिल्कुल खत्म कर देती है। तो विंटर सीजन में चाहे आपका स्किन टाइप जो भी हो, लेकिन आपको यह Rosehip cream बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगी और आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छा वर्क करेगी। तो वैसे भी विंटर का सीजन आने वाला है, तो आप इस क्रीम को जरूर प्रयोग करके देखें, सच में ये बहुत ही अच्छा वर्क करती है आपकी ड्राइनेस पर। अब यदि हम बात करें किस स्किन टाइप पर ये बहुत ही अच्छा वर्क करती है, तो मेरी ड्राई स्किन हो, मुझे लगता है कि यह ड्राई स्किन पर बहुत ही अच्छा वर्क करती है। तभी मैं विंटर सीजन में हमेशा ही इस क्रीम को यूज़ करती हूँ, क्योंकि मेरी जो ड्राई स्किन है वह विंटर सीजन में और भी ज़्यादा ड्राई होने लगती है, इसलिए मैं Rosehip cream का यूज़ करती हूँ। तो ये है Rosehip cream जो कि बहुत ही अच्छी यूज़फुल है। विंटर सीजन आने वाला है तो आप इस क्रीम को बिल्कुल खरीद सकते हैं। ये ऑनलाइन या ऑफलाइन आराम से मिल जाती है। ऑनलाइन यदि आप इसको लेने चाहें तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। ये था good vibes rose face cream का रिव्यू। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.